और 36 गर में पंचाय चुनाओ पर संकट गराता नजर आ रहा है संबंधित चुनाओ में आरक्षन प्रक्रिया को हाई कोट में चुनाओती दी गई है याचिका में 36 गर पंचाय राज्य अधिनियम 1993 में की गई विवस्ता को सम्विधान विरूधी बताया गया है मामले में प्रारंबिक सुनवाई के बाद डिवीजन बैंच ने कॉंग्रस और राज साशन के अलावा राज निर्वाचन आयो को नोटिस जारी का जवाब मांगा है इसके लिए चार सब्ता की महलत दी गई है याज का करतावने 30 तरी पंचाय चुनाओ जिसमें ग्राम पंचाय जनपद वाज जिला पंचाय के लिए हो रहे चुनाओ में राज साशन ने आरक्षन की जो प्रक्रिया अपनाई है तब सम्विधान में दी गई विवस्ता के व प्रीथ है और इसी कबर पर राइपुर से मरसा जुड़ा हमारे स्टेट है नितिन चौबे जी नितिन जी पंचाय चुनाओ पर एक बार पर संकट गहरा गया है जी निश्ची तोर पर बुदवार को जटिस गण तुमाने त्री पंचाय चुनाओ पर संकट गहरा है जब याचिका करता पुश्चर नास बित्रा के वकील रोहिष चर्मा ने ये रिट लगाई है हाई कोट में कि जो पंचाय की राज अधिनियम 1993 है उस अधिनियम के पीपी साहू की जो बैंच ने सुनवाई करते हुए केंदर के साथ साथ राज शार्शन और राज निर्वाचार रायों को नोटिस जारी कर इस बारे में चनाल हकते के लिए जवाब मांगा है याचिका करता का ये कहना है कि त्री इस तरी पंचाय चुनाओं में जो भी प् पंचाय चुनाओं में जो सुप्रीम कोड की गाइडलाइन है उसे पचास परसेंट से ज्यादा की आरक्षण प्रक्रिया नहीं अपनाई जा सकती है लेकिन वरतमान में होने वाले ग्राहम जनपात और जिला पंचाय पे जो आरक्षण प्रक्रिया अपनाए गई है चुना महिला और इंग्लो इंडियन को अगर आरक्षण में सामील किया जाता है तो ये उनकी और धानाकर्शी तनका उसने अपनी याचिका में पुर्जोर प्रयास किया है कि इनको इस आरक्षण प्रक्रिया में शामिल कर उनको जो चुनावी प्रक्रिया में महत पतार दी जाए ब्रक्र बहुत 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 शुक्रिया नेतिन जब मारे साथ समाम जानकारी को साजा करने के लिए तो अब अच्छतिसगर में होने वाले पंचाय चुनाव पर भी फंकट गहरा गया है